देखो यार, मैं बिल्कुल भी जो है ना रिएक्शनरी नहीं होना चाहता, ठीक है, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहता हूँ कि मेरा ये वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं था, मेरा ये वीडियो बनाने का इरादा नहीं था, लेकिन जो हो गया है वो एक बहुत ही शॉकिंग रिजल्ट है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, एक टट्टी रिजल्ट, एक शॉकिंग रिजल्ट एट Anfield 1969 के बाद, 1969 के बाद nottingham forest ने Anfield पे liverpool को हरा दिया है। liverpool एंड Arne Slot का जो आप कहते हैं ना कि स्लॉट कंट्रोल, स्लॉट कंट्रोल, ये बहुत बकवास होती रही है पिछले 4-5 हफ्ते में। और मैंने लोगों को बड़ा ये समझाने की कोशिश की है कि भाई हमारे ऊपर एक बैड पैच आएगा, हमारी इंजरीज भी होंगी, हमारे प्लेयर्स आउट ऑफ फॉर्म भी होंगे, हमारे ऊपर फटीग भी होगी। और अगर आप मेरी पुरानी लाइव स्ट्रीम्स निकाल के देखें, मैंने ये साफ-साफ बोला है कि अभी तक हमने कोई गोल कंसीड नहीं किया अभी तक। जैसे ही Arne Slot की टीम गोल कंसीड करेगी तो हम कमबैक नहीं कर पाएंगे। आज क्या हुआ है? आज हमने क्या नहीं किया? कमबैक नहीं किया। यर्गन क्लॉप के जाने के साथ ही liverpool के कमबैक, जो भी आप मेंटालिटी मॉन्स्टर कह लो, जो भी कह लो, कमबैक करने की जो क्षमता है, जो एबिलिटी है, ठीक है, जो ताकत होती है कमबैक करने की, खत्म हो चुकी है। वो उसी कब्र में दफन हो चुकी है, ठीक है। Klopp is not there, he used to be our twelfth man, he used to induce that an energy, जो कि मुझे पता है कि वो करता था। मैंने ये बोला है अपनी लाइव स्ट्रीम्स में कि यार वो नहीं कर पाएगा इस तरह जैसे क्लॉप किया करता था, वो वो एनर्जी इंस्टिल नहीं कर पाएगा अगर आप वन नील ट्रेल कर रहे होगे या आपने कम बैक मारना होगा। आज यही हुआ है। गेम के ऊपर अब मैं बात करता हूं। There is absolutely no doubt कि इस गेम के बाद हमने खेलना है अब एसी मिलान से जाके 18 सितंबर को, और गेम्स आगे थिक और फास्ट आएंगी। I believe हमने बोर्नमथ से खेलना है उसके बाद, उसके बाद हमारी शायद वुल्फ्स वगैरह से मैच है, और हर 3 दिन के बाद क्या होगा, मैच आ रहा होगा, ठीक है, राइट। मुझे सबसे पहले जो चीज़ समझ नहीं आई वो ये थी कि ओके, साबोज़लाए और मैकेलिस्टर हाफ स्पेसेस में नहीं घुस पा रहे, 5-4-1 में डिफेंडिंग कर रही है nottingham forest, ठीक है, अंधे को भी नजर आ रहा है, 4-4-1 में डिफेंडिंग कर रही है, ठीक है, आखिरी 20 मिनट में वो फ्रंट 3 बनाते हैं, इलांगा आता है और कैलम हडसन ओडोय बेंच से उठ के आते हैं, ठीक है, which means pace, physicality, ठीक है, और उसके साथ क्या है कि वो बार बार कट इन करेंगे, ठीक है, क्योंकि हडसन ओडोय स्पेशली वो कट इन करता है। तो जब आपको पता है कि पेस आ रही है, फिजिकलिटी आ रही है, ठीक है, और उसके साथ क्या आ रहा है कि कट इन करने वाले विंगर्स आ रहे हैं जो कि सेंटर बैक्स की तरफ कट इन करेंगे और उस स्पेस को एक्सप्लॉइट करेंगे जो कि एक राइट बैक और सेंटर बैक में होता है, या आम जबान में फुल बैक और सेंटर बैक में होता है, आपको ये पता है। तो आपने कॉनर ब्रैडली को क्यों भूखे शेर के आगे फेंक दिया, मुझे आप ये बता दें।
53 मिनट्स पे आपको पता है कैलम हडसन ओडोय आ चुका है, आपने 61 मिनट पे आप क्यों लेके आए कॉनर ब्रैडली को? क्या जरूरत थी इस सब्स्टिट्यूशन की, क्या जरूरत थी, क्या तुक थी, मुझे बता दे। चलो आप जो गोमेज को लेके आते हो, I understand that, जो गोमेज राइट बैक खेल सकता है, जो गोमेज राइट बैक खेल सकता है और काफी सॉलिड डिफेंडर है, ठीक है, defensively he is a solid player, और शायद वो उस पेस पे बीट ना होता कैलम हडसन ओडोय की जिस पेस पे कॉनर ब्रैडली 6-7 बार बीट हुआ है आखिरी 20 मिनट में। That was the tactical error of mister Arne Slot, ठीक है। अब इस बात पे कुछ लोग जो हैं वो मेरे पीछे पड़ जाएंगे कि यार तुम तो आर्ने स्लॉट को समझते ही मीडियोकर हो, तुमने तो ये बोला हुआ है कि भाई आर्ने स्लॉट 9 महीने में सैक हो जाएगा। मैं आर्ने स्लॉट को एक ब्रिलियंट मैनेजर नहीं समझता, ये मेरा ओपिनियन है, नहीं समझता मैं, मैं उसको एक ब्रिलियंट मैनेजर नहीं समझता, ठीक है, ये मेरा ओपिनियन है, मैं इसके ऊपर अभी भी अटल तरीके से खड़ा हूं। लेकिन ये बात भी सच है कि एफएसजी ने बैकिंग नहीं की आर्ने स्लॉट की, ये भी मैंने बहुत बार बोला है कि एफएसजी ने आर्ने स्लॉट की बैकिंग नहीं की है, जिसकी वजह से हमें इस तरह के दिन देखने पड़ेंगे और भुगतने पड़ेंगे। This performance was more shit than Crystal Palace, जो कि हमने लास्ट ईयर जो मैच खेला था जब हम टाइटल चेज कर रहे थे या जो भी हम कर रहे थे, और उसमें हमारे फिर भी चांसेस बन रहे थे। Curtis Jones one on one misses किए जा रहा था उस मैच के अंदर भी, आपको याद होगा, लेकिन we were creating chances. यहां पे कोई प्रॉपर चांस क्रिएट नहीं हुआ। सलाह बिल्कुल वाइड है, लुइस डियाज बिल्कुल वाइड है, जोटा को कुछ पता नहीं कि भाई मैंने हाफ स्पेस में भागना है, मैंने इन बिहाइंड रन निकालने हैं। जोटा के ऊपर तीन तीन बंदे चढ़े हुए हैं, दो बंदे चढ़े हुए हैं, साबुजलाई पे दो बंदे चढ़े हुए हैं, मैकेलिस्टर पे सांस लेने तक की जगह नहीं है। फिर ब्रेंडन रॉजर्स की तरह मैंने हमेशा ये कहा है कि मुझे आर्ने स्लॉट जो है ना वो ब्रेंडन रॉजर्स की याद दिलाता है। फर्स्ट हाफ में क्या हो रहा है जी, 4-3-3 खेल रहे हैं हम, ठीक है, ग्रेवन बच ड्रॉप किए जा रहा है, ड्रॉप किए जा रहा है, ड्रॉप किए जा रहा है। फिर हम 4-2-3-1 में थोड़ा सा आ जाते हैं, वो भी हम 15 मिनट के लिए आए थे, 15 मिनट के फेज में। उसके बाद हम बैक थ्री में चले जाते हैं आखिरी 20 मिनट में, आखिरी 15 मिनट में, चलो 15 मिनट में जब हमने गोल कंसीड किए तो हम फिर आ जाते हैं बैक थ्री में। इतनी ज़्यादा चेंजेस, टैक्टिकल चेंजेस, इतनी ज़्यादा फॉर्मेशनल चेंजेस अगर आप करेंगे तो आपकी जो ट्रांजिशन में जो है ना, आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ट्रांजिशन में आपकी स्टेबिलिटी होगी। आपकी ट्रांजिशन में कभी स्टेबिलिटी नहीं होनी, जो आपकी अटैक से डिफेंस में ट्रांजिशन है कभी स्टेबिलिटी नहीं होनी। और आपने बार बार फॉर्मेशंस चेंज कर करके कर करके जो है ना भरता बना दिया था चीज़ों का। Because, because you got Nunoed, your Slot control got Nunoed today, ठीक है। Nuno Espirito Santo ने आपको मजबूर किया, आपको इतना ज्यादा बुखला दिया कि भाई आपको समझ ही नहीं आई कि फिर मैं अब क्या करूं। Which means Arne Slot does not have a plan B.
प्लान ए है, वो बनाया हुआ है टैक्टिकल बोर्ड पे, उसको एग्जीक्यूट कर दिया, ठीक है एग्जीक्यूट हो गया, fine. What about the plan B? वो तो है ही नहीं, वो तो एग्जिस्ट ही नहीं करता। डार्विन नूनेस के ऊपर से मेरा यकीन अब खत्म होता जा रहा है, मैं ऑलमोस्ट डन हो चुका हूं उसके साथ, almost I am very close to it. उसके अंदर वो जो एलिमेंट था ना कि भाई अनप्रेडिक्टेबल है, न्यूसेंस है, ठीक है, वो अनप्रेडिक्टेबिलिटी का एलिमेंट, वो एक्स फैक्टर का एलिमेंट भी जा चुका है, वो मर चुका है ऐसा लग रहा है। क्लॉप के साथ लगता है वो भी चला गया। तो वो प्लान बी, आप उसको कहते हो जी ये हमारा प्लान बी है। पिछले पंद्रह मैचेस में प्लान बी ने क्या किया? पिछले पंद्रह मैचेस निकाल के देख लो क्या किया प्लान बी ने, मुझे सवाल का कोई जवाब दे दे। कर्टिस जोन्स आपका प्लान बी है। दो साल से मैं ये बकवास कर रहा हूं, दो साल से मेरा लोग मजाक उड़ाते थे कि भाई तुम क्या बात करते हो, he is a mediocre player. क्यों लोगों को ये बात समझ नहीं आती कि वो एक मीडियोकर प्लेयर है? वो जॉर्डन हेंडरसन कभी नहीं बन सकता। वो जो बनने की कोशिश करता है ना, या जो लोग उसे कहते हैं, कंपेयर करते हैं जॉर्डन हेंडरसन से, जॉर्डन हेंडरसन एक लीडर था। जॉर्डन हेंडरसन दो हज़ार बारह में जब फुलम जाने लगा था, ठीक है, ब्रेंडन रॉजर्स उसको पकड़ के बेचने लगा था, तो उसने कहा था भाई मैं अपनी प्लेस के लिए करूंगा फाइट। वो चीज कर्टिस जोन्स में, वो फाइटिंग जो होती है ना स्पिरिट, वो नहीं है उसके अंदर। अगर आपके अंदर, अगर आप एक मीडियोकर प्लेयर हो और आप में फाइटिंग स्पिरिट नहीं है ना, तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप सत्रह शर्ट पहनते हो या आप बयालीस अपीयरेंसेस करते हो या आप आठ नौ मैचेस में पूरे अपने करियर में liverpool के थोड़ी सी अच्छी परफॉर्मेंस दे देते हो क्लॉप के एरा में second half of the season में, तो आपको हम सर पे बिठा लें, ये नहीं हो सकता। ठीक है, Curtis Jones is mediocre at best, mediocre और कुछ भी नहीं है वो। लोग पता नहीं क्यों उसको इतना हाईली रेट करते हैं, कुछ उसको डिफेंड करने के लिए मेरे से लड़ पड़ते हैं आके। तो भाई ये चीजें देखो, डेडवुड को देखो। सेकेंडली मैं ये समझता हूं कि ठीक है आपने कोशिश की कि यार ट्रेंट को टक इन करने की जो है ना, क्योंकि वो एक नंबर एट की तरह खेलना शुरू हो गया था आखिरी बीस मिनट के अंदर, वो नंबर एट बन गया था, क्योंकि हमारे अंदर क्या आ गया था जी, पैनिक आ गया था कि भाई गोल नहीं स्कोर हो रहा है Anfield पे, ठीक है, और उसमें ट्रांजिशन में हम खुली जा रहे थे, खुली जा रहे थे, क्योंकि राइट साइड पे कौन डिफेंड कर रहा था, कॉनर ब्रैडली, और बैक थ्री में भी फिर राइट साइडेड सेंटर बैक, जब बैक थ्री में शिफ्ट हुए तो राइट साइडेड सेंटर बैक कौन था, कॉनर ब्रैडली, ठीक है। ये बहुत बड़ी गलती थी आज स्लॉट की तरफ से, Arne Slot की तरफ से। He lost his slot control, ठीक है। Nuno espirito santo ने कैसे आउट आउट क्लास किया? पहले तो वो मिड ब्लॉक में खेल रहा था, सत्तर मिनट मिड ब्लॉक में खेलता रहा, four four one one and five four one ये शेप बनती थी, ठीक है। कॉन्टिन्यूसली ये शेप बन रही है, बन रही है, स्ट्रक्चर मेंटेन किया हुआ है और स्पेस नहीं दे रहा। सलाह को तो बिल्कुल स्पेस नहीं दिया, Szoboszlai, Mac Allister, no space, nothing, ठीक है। दोनों विंगर्स को पकड़ के जकड़ा हुआ है, ठीक है, कॉन्स्टिपेटेड रखा हुआ है दोनों विंगर्स को कि भाई ये इनको अंदर नहीं आने देना, लुइस डियाज को और सलाह को। और दुख की बात यह है कि मैंने सलाह को कैप्टन रखा हुआ था एफपीएल में, मैं भी पागल आदमी हूँ, लेकिन आ, बिल्कुल स्पेस नहीं दी गई। और यहाँ पे नूनो को पूरी जो होजे मरीनियो वाली टैक्टिक्स उसने की, पूरी उसको क्रेडिट जाता है, पूरा क्रेडिट जाता है। उसके बाद उसने फ्रंट थ्री बनाना शुरू कर दिया, वही एलेंगा, कैलम हडसन ओडोय और बीच में एक स्ट्राइकर, तो वो उसने करना शुरू कर दिया। तो that was very very impressive from Nottingham Forest today. और ये सिर्फ आज जो रिजल्ट मिला है क्विक ट्रांजिशनल प्ले की वजह से और great, uh, positional play and structural play की वजह से आज nuno espirito santo ने 1969 के बाद liverpool को Anfield पे हरा दिया है। बल्कि मैं ये कहूँगा कि स्लॉट कंट्रोल की माँ बहन एक कर दी आज, मैं ये भी बोलूँगा। तो we need a plan B. क्या किएजा हमारा प्लान बी होगा, मैं नहीं जानता, लेकिन यहाँ पे एफएसजी से एक सवाल है कि भाई प्लान बी के लिए साइनिंग करनी पड़ती है। आप आज मुझे बता दें जो पांच सब्स्टिट्यूशंस आज हुई हैं उसके अलावा बेंच पे कौन था? जो गोमेज था, जेरल कौन सा था, कैलेहर था, राइट, और एक एंडो था। इनमें से चारों में से कौन अटैकिंग है? एक भी अटैकिंग नहीं है। एंडो डिफेंसिव मिडफील्डर है, ठीक है। तो ये चार थे जो पांच आपने आज किए ना सब्स्टिट्यूशन, ये पांच के अलावा आपके पास फिर कोई अटैकिंग प्लेयर तो था नहीं उसके अंदर। एंडो को ही ला सकते थे आप। वही मसला है कि कॉर्नर ब्रैडली को ना लेके आते तो फिर किसको लेके आते? अब ये दूसरा सवाल है कि कॉर्नर ब्रैडली को ना लेके आते तो कौन सा अटैकिंग प्लेयर था पीछे? कोई था ही नहीं एंडो के अलावा, एंडो भी डीएम है। तो ये बहुत बड़े सवालात हैं कि आपका बेंच फुली एक्सपोज हुआ है कि आपके पास कोई बेंच स्ट्रेंथ नहीं है, कुछ नहीं है। This is the reason मैं कहता हूं कि liverpool को 75 या 76 पॉइंट्स को टारगेट करना चाहिए और सिर्फ टॉप 4 के बारे में सोचना चाहिए। इससे ऊपर की इस टीम की औकात नहीं है, मैं आज ये कह रहा हूं और मैं इसके ऊपर बिल्कुल मैं खड़ा हूं। इससे ऊपर इस टीम की औकात नहीं है कि ये इसके ऊपर जा सके, टॉप 4 से ऊपर। टॉप 4 के ऊपर सोचना चाहिए और अगर एक कप मिल जाता है वो बोनस है। बंद करो ये टॉक्सिक पॉजिटिविटी कि भाई हम तो बहुत अच्छी टीम है, स्लॉट कंट्रोल, स्लॉट बॉल, ऐसा कुछ नहीं है। आज पेट में मुक्का मारा है आपके nottingham forest ने और आपको वापस रियलिटी के ऊपर लिए हैं कि भाई रियलिटी की तरफ आ जाओ। एक तो तुम्हारे पास है इंजर्ड प्लेयर्स, दूसरा आपका जो बेंच है उसमें 5 प्लेयर्स के अलावा कोई अटैकिंग बंदा है ही नहीं। ऊपर से जब भी अभी आप देखना आगे भी इंटरनेशनल ब्रेक्स आएंगी, हमारे जो मेन प्लेयर्स हैं वो हमारी मेन टीम के लिए भी खेल रहे होते हैं। जो हमारी जो जैसे जोटा है पोर्चुगल की मेन टीम में खेलता है, वो हमारी मेन टीम के लिए भी खेलता है जोटा, ठीक है। ग्रेवन बर्च है नेदरलैंड्स के लिए, वो हमारी टीम के लिए भी वो खेलता है। चलो नेदरलैंड्स के लिए इतने उसको मिनट्स नहीं मिल रहे अंडर रोनाल्ड कूमन, लेकिन पहले वो काफ़ी रेगुलर खेलता हुआ आ रहा है। तो हमारे बहुत से प्लेयर्स हैं जो कि इंटरनेशनल ब्रेक में अपनी इंटरनेशनल टीम के लिए खेल रहे होते हैं, मेन टीम का हिस्सा होते हैं। तो फटीग तो उनको होना है, मीन्स के फॉर्म भी डिप होनी है, फटीग होनी है तो फॉर्म भी डिप होनी है, क्योंकि आपको पता है अब चैंपियंस लीग में 8 मैचेस हैं। तो ये जो मैचेस हैं इसके मिनट्स को कैसे मैनेज किया जाएगा, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। कैसे मिनट्स को मैनेज करोगे, how will you do that?
तो ये आर्ने स्लॉट के ऊपर मेरा सवाल है कि मिनट्स कैसे मैनेज करोगे? आपने अपनी प्लेइंग इलेवन तो बना ली, आपने स्टेबिलिटी लेके आ गए, ठीक है, आपको पता है आपकी प्लेइंग इलेवन क्या है। What about the plan B, वो किधर है? What about the mentality to make a comeback when you trail by one nil? और सत्तर परसेंट मैं डंके की चोट पे कहता हूं, सत्तर परसेंट liverpool के हारने के चांसेस हैं अगर हम ट्रेल करते हैं अंडर आर्ने स्लॉट। मैं ये डंके की चोट पे कहता हूं, he doesn't have that comeback mentality. आज मैंने देख लिया। तो ये सिर्फ मैं एक गेम की बुनियाद पे नहीं कह रहा, ये मैं उसकी बॉडी लैंग्वेज को देखते हुए कह रहा हूं। उसकी बॉडी लैंग्वेज को मैंने पूरा आज देखा है, he doesn't have that mentality. तो ये मेरा इसके ऊपर आज था एक ऑनेस्ट और रॉ रिएक्शन। आपका इसके ऊपर जो भी ओपिनियन है वो मुझे ज़रूर बताना कि आप इसके बारे में क्या सोचते हो, nuno espirito santos के बारे में क्या सोचते हो। I think he is the real man of the match today for Nottingham Forest, absolutely. अगर टेन आउट ऑफ टेन रेटिंग देनी होती तो मैं बारह की रेटिंग देता, या मैं अगर हंड्रेड परसेंट कहना होता तो मैं दो सौ की रेटिंग देता कि भाई nuno Espirito Santos Jose Mourinho की तरह Anfield आया और तीन पॉइंट्स उड़ा के ले गया, जैसे दो हज़ार चौदह में चेल्सी के साथ होजे मरीनियो ने किया था। तो liverpool को हराना इतना ही आसान है, मिड ब्लॉक में बैठो, ठीक है, फोर फोर वन वन रखो, फोर फोर टू रखो, फाइव फोर वन रखो, बिल्कुल बस जो है ना वो पार कर दो आखिरी बीस मिनट के अंदर, ठीक है, और काउंटर पे, क्विक काउंटर पे मारो अपने पेसी विंगर्स यूज करके, liverpool हार जाएगी, तितर पितर हो जाएगी। ये प्रॉपर इसके इम्कानात हैं कि ये आने वाले मैचेस में भी होगा। और अगले मैच में है राफेल लियाओ जैसी बला। मुझे नहीं लगता liverpool जीतेगी एसी मिलान के against. I don't see them winning, I think it's going to be a draw और समथिंग लाइक that. तो मैं इसलिए कह रहा था कि भाई मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई मैनचेस्टर यूनाइटेड के बाद, क्योंकि मैं जानता हूं कि इस तरह का दिन आएगा। कार्वालो को आपने बेच दिया, ये वो मैच था जिधर आपको कार्वालो की जरूरत होनी थी, और कार्वालो को बेचना आर्ने स्लॉट का डिसीजन नहीं था, कार्वालो को बेचना किसी और का ही डिसीजन था, और वो किसका था वो liverpool फैंस अच्छी तरह जानते हैं। तो ये है आज की video. Please do like share and subscribe अगर आपको मेरे ओपिनियंस पसंद आए हैं, और अगर नहीं भी आए तो कमेंट में बिल्कुल मेरे से डिसएग्री करो, ये तुम्हारा हक है। लेकिन मैं अपनी फ्रस्ट्रेशन भाई आज निकालने आया था, वही है। And I am literally frustrated. We shouldn't have lost this game. I will see you soon. Hasta la vista.